नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, शहीद Bhagat Singh की 115वीं जयंती के उपलक्ष्य में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हुई, वो ये थी कि Chandigarh airport का नाम बदलकर शहीद Bhagat Singh के नाम पर रख दिया गया, जिसके चलते Punjab और Haryana के बीच में जो एक लंबे समय से विवाद चल रहा था उसका भी अंत हो गया। क्या था ये विवाद, क्यों थी ये कंट्रोवर्सी, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। पहले न्यूज़ देख लेते हैं। So Chandigarh airport renamed after Bhagat Singh, end of a long dispute between Punjab and Haryana. क्या है न्यूज़ पूरी, आइए जानते हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन यानी सिविल एविएशन जो मंत्रालय है हमारा, सेंट्रल मंत्रालय है, उसने 28 सितंबर को शहीद Bhagat Singh के जन्म दिवस पर या उनकी जयंती पर Chandigarh international airport को रीनेम किया है shaheed Bhagat Singh international airport. और इस नाम के बदलने पर या इस नाम के ऑफिशियली रीनेमिंग पर, Chandigarh air international airport की रीनेमिंग पर आफ्टर शहीद Bhagat Singh उनकी birth anniversary पर जो कंट्रोवर्सी थी between Punjab and Haryana over the claims on the airport, वो भी फाइनली अब ख़त्म हो गई है। airport के बारे में देख लेते हैं। तो Chandigarh international airport लिमिटेड ये एक जॉइंट वेंचर कंपनी है जो कि बनी है, गठित की गई थी अंडर द कंपनीज एक्ट 2013। और इसमें कौन-कौन है जो जॉइंट वेंचर में है? It is the airport authority of India which is AAI and governments of Punjab and Haryana. ठीक है, airport का रनवे कहाँ है? चंडीगढ़ में है। वहीं इसका जो इंटरनेशनल टर्मिनल है it is located in the, on the south side of the runway in the village of Mohali. तो दोनों ही राज्यों के बीच में हम कह सकते हैं, हम सभी जानते हैं कहाँ लोकेटेड हैं दोनों राज्य, और चंडीगढ़ कॉमन टेरिटरी आती है दोनों की because it is a common capital. यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि एएआई यानी कि airport अथॉरिटी ऑफ इंडिया का इसमें जो शेयर होल्डिंग है वो है इक्यावन प्रतिशत की इस प्रोजेक्ट में। वहीं Punjab और Haryana ने कंट्रीब्यूट किया है साढ़े चौबीस प्रतिशत ईच। इसी के बारे में और ज़्यादा बात करने से पहले आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इन दोनों टेलीग्राम चैनल्स पर। मेरी सभी क्लास की अपडेट्स, शेड्यूल्स और पीडीएफ्स के लिए आप मुझे Unacademy ऐप पर भी फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। मेरी सभी प्लस कोर्सेज और स्पेशल क्लास के लिए एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10। चलिए अब शुरुआत करते हैं थोड़ा बैकग्राउंड समझने की। सबसे पहले airport की डिमांड सबसे पहले कब आई थी, कहाँ से शुरुआत हुई इसकी, और फिर ये कंट्रोवर्सी क्या हुई। तो before we get into the controversy let's understand कि डिमांड सबसे पहले कब आई। तो 2007 में जब एसएडी और बीजेपी की कोलिशन गवर्नमेंट थी, वो रूल कर रही थी Punjab में, और उस समय के जो डेप्यूटी मिनिस्टर थे सुखबीर बादल, उन्होंने केंद्र सरकार को अर्ज किया कि एक अंतर्राष्ट्रीय airport बनना चाहिए मोहाली, मोहाली में, Punjab में। सेंटर ने इसको अग्री भी कर लिया और डिसाइड किया कि उस समय के जो, अ, मतलब जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर था ना वहाँ पर सिविल कम डिफेंस airport का चंडीगढ़ में, उसी को इंटीग्रेट किया जाएगा और उसको बढ़ाकर क्या बना दिया जाएगा, मोहाली इंटरनेशनल airport. तो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसी को That would be integrated into Mohali international airport. चलिए इसके बाद एक एग्रीमेंट साइन हुआ between the airport authority of India and Punjab, दोनों के बीच में कि चलिए इसका काम शुरू करते हैं, बनाना शुरू करते हैं। नाउ प्रॉब्लम क्या हुई, पहले तो डील देख लेते हैं, डील क्या थी, मतलब कैसे किया जाएगा। तो ये अग्री किया गया कि जो लैंड होगी, जो लैंड एक्वायर की जाएगी वो to set up the Mohali international airport as a joint venture between A I and greater Mohali area development authority, यहाँ से एक्वायर की जाएगी लैंड को, ठीक है। इसका एस्टिमेट जो लगाया गया कि सरकार को एक्वायर करनी होगी कितनी ज़मीन, 307 एकड़ की ज़मीन for the project in Mohali, जिसमें उनका 300 से 500 करोड़ खर्चा भी आएगा, ज़मीन ली जाएगी। स्टेट गवर्नमेंट ने कहा कि वो इन्वेस्ट करेगी, स्टेट गवर्नमेंट को एक्चुअली कहा गया इस वेंचर में कि आप लैंड में इन्वेस्ट कीजिए, और A I I airport authority of India ने कहा कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो जॉइंट वेंचर में क्या होता है ना, मिलकर काम किया जाता है। तो Punjab क्या कर रहा है, लैंड में इन्वेस्ट करेगा, वो 300 से 500 करोड़ जो लगेगा, और इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएगा ए आई आई, यही डिस्ट्रीब्यूशन है। और जॉइंट वेंचर क्या हुआ कि Punjab और ए आई आई का जो एक तरह से हिस्सेदारी होगी वो कितनी होगी, forty nine is to fifty one, यानी ए आई आई की 51% और Punjab की इसमें 49% की शेयरिंग हो जाएगी। समस्या कहाँ से आई? Now how did Haryana stake its claim in on the airport? Haryana कैसे अपना क्लेम डाल रहा है airport पे? ये शुरुआत हुई जब Haryana ने आर्ग्यू किया कि जो एग्जिस्टिंग Chandigarh airport है उसी को अपग्रेड किया जा रहा है, तो Haryana का भी अपना क्लेम है चंडीगढ़ पर, because it is a joint capital, तो Haryana कैसे पीछे रहेगा। Punjab on the other side said the airport was being expanded on Mohali land. Punjab ने कहा कि तो मोहाली लैंड में एक्सपेंड कर रहे हैं क्योंकि लैंड तो मोहाली से आ रही है ना, मोहाली डेवलपमेंट अथॉरिटी से आ रही है। ये चला क्लेम। इस समय जो हमारे उस समय के प्राइम मिनिस्टर थे डॉक्टर मनमोहन सिंह, इन्होंने इंटरवीन किया और सॉर्ट किया इस पूरे मुद्दे को और कहा कि चलिए Haryana भी कंट्रीब्यूट करेगा 24.5%, यानी कि जो स्टेट गवर्नमेंट Punjab का कंट्रीब्यूशन था उसको दो हिस्सों में डिवाइड किया गया because of the intervention of doctor Manmohan Singh, the former prime minister, जिसका मतलब हुआ कि लगभग 250 करोड़ रुपए Haryana को देना होगा लैंड के लिए और 250 करोड़ रुपए Punjab देगा। तो अब क्या होगा, अब लैंड का कंट्रीब्यूशन आएगा from the states and infrastructure will be build on by the A I A I, ठीक है। ये डिसाइड हुआ जब Haryana ने अपना क्लेम किया। अब कॉन्फ्रंटेशन कैसे ख़त्म हुआ है इसको लेके और क्या कॉन्फ्रंटेशन था वो भी देख लेते हैं। देखिए सबसे पहली बात यह कि दोनों ही, because we were talking about shaheed Bhagat Singh, shaheed Bhagat Singh के नाम की बात हो रही है तो वो हमारे freedom fighter हैं, नेशनल हीरो हैं, तो उनके नाम को लेके तो कोई कंट्रोवर्सी नहीं थी। अगर नाम बदलना है और शहीद Bhagat Singh के नाम पर रखना है तो both the state governments agreed. लेकिन Punjab चाहता था कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट ऑफ मोहाली, मतलब Bhagat Singh के नाम के साथ मोहाली को भी यूज़ किया जाए। वहीं Haryana चाहता था कि पंचकुला को ऐड किया जाए suffix with the name of the airport. दोनों को अपनी अपनी जगहों का नाम डालना है यहाँ पर।
लेकिन बुधवार को यानी 28 सितंबर को फाइनली ये कॉन्फ्रंटेशन या ये जो कंट्रोवर्सी थी कब ख़त्म हुई? जब एक लॉन्ग पेंडिंग डिमांड जिसमें मोहाली, चंडीगढ़ या पंचकुला को ऐड करने की जगह इन दी नॉमेनक्लेचर ये शांत हुई जब नाम बदलकर रख दिया गया Shaheed Azam Bhagat Singh international airport Chandigarh. Chandigarh is a common capital. तो यहाँ पर इस कंट्रोवर्सी का अंत हो गया। यहाँ बीच बीच में जैसे Haryana की तरफ से प्रस्ताव पारित हो गया था, इस तरह की चीज़ें भी हुई हैं which is not relevant for us to know. यहाँ तक ये इंपॉर्टेंट है कि main controversy was to addition of the name of the places of respective states. Punjab चाहता था मोहाली का नाम आए, Haryana चाहता था पंचकुला का नाम ऐड हो। फाइनली चंडीगढ़ का नाम ऐड हुआ सफिक्स में, and this is how the name, the controversy ended between the two states. So दोस्तों, अगर आप Unacademy से जुड़ना चाहते हैं, Unacademy Subscription के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, जैसे आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, widest choice of educators, unlimited views on lectures, live mentorship और रिजल्ट्स तो आप जानते ही हैं जो हम प्रोड्यूस कर रहे हैं हर साल। इसी के साथ साथ आज आखिरी दिन है 20% डिस्काउंट अवेल करने का on my code NDLIVE10 for your UPSC CSE subscriptions. आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट यहाँ मिल रहा है, गो एनरोल नाउ। इसके साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है दोस्तों, अगर आप प्लस लर्नर हैं, आप सभी जानते हैं कि आइकॉनिक में ही, आइकॉनिक या आइकॉनिक कॉम्बो में ही आपको फिजिकल नोट्स मिलते हैं। Physical notes are 20 GS books which are updated, comprehensive coverage है, उसमें पी वाई क्यूज़ भी हैं, माइंड मैप्स भी हैं, कंटेम्प्रेरी इश्यूज को भी कवर करते हैं 2.0 जो नोट्स हैं हमारे। अगर आप सिर्फ नोट्स लेना चाहते हैं Unacademy के तो वो भी आप अवेल कर सकते हैं। सिर्फ आपको मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10 to avail 20% discount on this also. अगर आप सिर्फ नोट्स लेना चाहते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। बैचेस हमारे शुरू हो चुके हैं 29 सितंबर से, अभी एनरोल कीजिए। इसके अलावा लोन फैसिलिटी भी अवेलेबल है विद 0% ई एम आई, जिसमें आप एज लो एज 4364 यानी पाँच हज़ार, पैंतालीस सौ या पाँच हज़ार से कम पर मंथ ई एम आई से अपनी प्रिपरेशन शुरू कर सकते हैं। Test Series platform पे ऑलरेडी लाइव है, अभी जाइए एनरोल कीजिए। This is the price and this is the code. अगर आप ये कोड यूज़ करते हैं तो again you can avail 20% discount for today. आज आखिरी दिन है इस डिस्काउंट का। इसी के साथ ऑप्शनल Test Series भी platform पर चल रही है, anthro, pub ad, geo, geography and mathematics की, ये भी आप अवेल कर सकते हैं विद माई कोड NDLIVE10। दोस्तों that's it from my side. I hope you like this session, आपको पसंद आया होगा। Don't forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon.